नवश्कार आप देख रहे हैं सिल्क टीवी और मैं हूँ आपके साथ नेशा आईए करते हैं ख़वरों के शिर्वाद सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की हिट लाइन्स पर कलश स्थापना के साथ शार्दी नवरात्र हुआ शिरू मात दुर्गा की भक्ती में डूबे शर्था लो जमीन कारोवारी अमरेंद सिंग हत्यकान मामले में दो आरूपी गिरफतार सिटी एस्पी ने कहा जल्द गिरफतार होंगे सभी अपराधी नवरात्र को लेकर गंगास नान करने गए तीन युवक्त नदी में डूबे दो कश्रब परामत तीसरे की तालाज चारी प्रमंडली आयुक्त ने सिवल सर्जन कार्याले कक्या ओचक निरिक्षन सीएस पर लगे भैस्टा चार की आरूप को पाया सही और प्लास्टिक रिसाइकलिंग बैंक में बालशरम उलंखन का मामला आया सामने अब खवरे विस्तार से भागलपूर समेट देश भर में वैदिक मंत्रचार और कलश अस्थापना के साथ आश्वें शुकलिपक्ष की प्रतिपदा तीथी के अपसर पर सुम्बार को पूरे विधी विधान के साथ शाथी नवरात्र की शुरुवात हो गई नवरात्र को लेकर विवन दुर्गा मंदीरों और पूजा पंडालों में विधी विधान से पूजा हो उई और सुभे से ही वैदिक मंत्रो चार और दुर्गा सब्तशती पाट शहर में गूंसता रहा जिसे महूल भक्ती मैं हो गया शहर के मुंदी चक इस्थित वैशनो दर्वार प्रधान डाकर परिसर इस्थित दुर्गा मंदीर कचेहरी चौफ मुंदी चक गढ़िया भिकनपूर मिस्टा टोला मुदुर्गा मंदीर मिचान हाट दुर्गा मंदीर समिद शहर इवं जीले के विभन ग्रामीन छेत्रों में भी आस्ता और उत्सा के साथ मा दुर्गा की पूजा करश अस्थापित कर की गई इस दोरान तमाम मंदीरों में मा शेरावाली के प्रथम सोरूप माता शैल पूत्री की पूजा की गई जहाँ मंदीर के पुजारी और भक्तों ने धूप, दीप, फल, फूल और पूजन सामोगरी से माता की पूजा की बतादे कि इस वर्ष कोविट से राहत मिलने के पाथ धूमधाम से पूजा के तयारी में पूजा समीती के लोग चुट गए हैं वहीं देश भर में हश्चो लास के साथ दुर्गा पूजा के शिरुवात हो गई जबकि शहर में जगह जगह दुर्गा मंदीरों में चल रहे हैं सब्तशती के संपूट पाठ और भत्ती गीतों से पूरा शहर गुंजमान है इधर नवरात्री को लेकर शहर के सभी दुर्गा मंदीरों में पंडाल निर्मान का कारे तेजी से चल रहा है भागलपूर में अपरात और अपराथी घटना पर अंकुष लगाने में पुलीस प्रेशासन बिफल नजर आ रही है जिसका खामियासा आए दिन कई लोगों को अपनी जान गवा कर चुकाना पड़ता है वहीं बीटे दिरो 19 सितंबर को भागलपूर ववरगन स्थाना शेत्र नतरगर सुर्य लोग कॉलोनी निवासी गंगा दयाल सिंग के पूत्रे जमीन कारवारी अमरेंद सिंग की कुतुब गंच में अपराथियों द्वारा की गई हत्या मामले में पुलिस ने दो अपराथियों को गिरफतार कर लिया है इसको लेकर CTSP सुन प्रभात ने प्रेस कॉन्फरेंस कर हत्याकार्ण और अप्राथियों की गिरफतारी से जोड़ी जानकारी दी प्रेस कॉन्फरेंस में सेटी एसपी सुन प्रभात ने बताए कि हत्याकान को अंजाम दीने के बाद एसएसपी बाबुराम के निर्देश अनुसार टीम गठित कर मामले के जाच और अप्राथियों की गिरफतारी के लिए धर पकड तेस की गई इसमें पुलीस ने घटना में सनलिक अभियुक्त बावरगंस निवासी अर्विंसा के पूद्र राजश कुमार और फ्रिंकू और बाइपास थाना शेत खुटाहा निवासी गंभी रायदप के पूद्र विवेकानंद और डिसको को गिरफतार कर लिया गया है CTSP ने बताए कि अमरेंद सिंग हत्यकार्ण मामले में पांच नामज़त अभियुक्त के साथ पांच अन्य अपरादिक शामिल है रिसमें से दो की गिरफतारी कर पूद्र पूद्र जारी है जबकि अन्य अपरादियों की गिरफतारी के लिए पुलीस लगतार छापे मारी कर रही है उन्होंने बताए कि CCTV फूटेश साक्ष और तक्नीकी अनुसंधान के धार पर पुलीस घटना के जाज कर रही है जबकि इस हत्यकार्ण में एक पाश्चत प्रतिनीदी के शामिल होने की बाद भी पुलीस कर रही है और जल्द ही सभी अपरादियों की गिरफतारी कर इस पूरे मामने का खुलासा करने का भी पुलीस ने भरूसा दिया है साथी कहा कि घटना में स्कार्पियों और एक कार का इस्तिमाल करने की बाद सामनी आई है जिसमें से स्कार्पियों को अजीत यादफ और कार को माय यादफ चला रहा था पहली गटना 19 सितंबर को बबर गज स्थाने अंतरगत की गई थी इसमें अम्रेल श्री नामक व्यक्ति की हद्या पांच नामजद प्राथमिकी अभिक्तों ने कर दिया थी ततकाल सहायक पुली सदिशक नगर के निद्रिक में टीम का गठन किया थी उप्त गठिक टीम के द् प्राथमिकी अभिक्त गठी नामजद पांच अभिक्तों के अलावे तीन और अप्राथमिकी अभिक्ति की गठना zwarant प्रकास में आई है इस तरह कुल मिलाकर दस अभिक्तों के दौरा इस हद्या की घटना को अंजाम दिया गया था बेगु सराय में शार्थी नवरात्र को लेकर सोंबार को गंगा सनान करने वालों की भारी भिर गंगा तटों पर उमडी रही वहीं दौरान अलग-अलग गंगा घाटों पर असनान करने पहुंचे तीन युवक के डूब चाने की भी खवर सामने आई है इसमें से अस्थानी लोगो एवं गोता खोर के मदद से दो युवक का श्रप गंगा नदी से बरामत कर लिया गया है जबकि एक युवक की तलाश जारी है बताया जा रहा है कि पहली घटना तेगरा थाना शेत की है जहाँ पिडॉली निवासे विनोत सहा का पुद्र आजए कुमार गंगा असनान करने के दोरान गहरे पानी में चले जाने की कारण डूफ गया जिससे अस्थानी लोग और गोताखोर के प्रयास से बाहर निकाला गया लेकिन तब तक उसकी मौत हो चुकी थी वहीं दूसरी घटना बचवारा थाना शेत के जम्टिया गंगा घाट की है जहां समस्तिपूर पुसईया निवासी अंकित कुमार गंगा असनान करने के दोरान डूफ या जिससे उसकी मौत हो गई हाला कि अस्थानी लोगों ने काफी प्रयास कर अंकित को नदी से बाहर निकाल कर इलाज के लिए अस्थानी अस्पताल भेजा जहां चिकित्सकों ने युवक को मिर्द घोशित कर दिया इसके अलावा एक अन्य घटना चक्या थाना श्रेत्र के सिमरिया गंगा घाट की है जहां नवरात्र को लेकर विहट नगर परिशत की उलवाट नंबर 19 निवासी प्रेम शंकर सा का पूत्र मनीश कुमार अस्नान करनी के दौरान गहरे पानी में चले जाने से दूफ गया इसके बाद SDRF टीम और अस्थानी लोगों के दौरा मनीश की काफी तलाश की गई लेकिन युवक का कुछ भी पतार नहीं चल सका वरहाल घटना से गहरे सत्मे में घिरे मनीश के परीजन अभी भी अपने लाल की एक जलक पाने को गोता खोड़ स्टीम से आस लगाए वैठे हैं पूर्णिया के प्रमंडली आयुक्त ने सिवल सर्जन कारियाले का निरिक्षन किया जिसमें आयुक्त ने पूर्णिया सिवल सर्जन डॉक्टर एसके वर्मा पर लगे भ्रास्टा च्रार की आरोप को सही पाया निरिक्षिन के बाद प्रमंडली आयुक्त ने सिवल सर्जन के खिलाफ तीन सदसे कमिटी बना कर जाच करने और टीम दीनों के अंदर रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है वही इसको लेकर आयुक्त गोरखनात ने बताये कि सिवल सर्जन दुवारा गलत तरीके से नियमों को ताक पर रखकर अपने सगे संबंधियों को निवीदा आवंतित किया गया आयुक्त ने कहा कि दवा के आवंटन, मुवाइल एंबूलेंस के आवंटन जैसे कई मामलों में अनिमित्ता पाई गई है जबकि जाच में अगर बाते सत्ते पाई जाती है तो सिवल सर्जन के खिलाफ F.I.R. दर्च कर विभाक आर कानून के तहत कड़ी कारिवाई की जाएगी बतादे कि पिछली दिनों पुर्णिया CS डॉक्टर एस के वर्मा पब हस्टा चार का आरोप लगा था जिसके जाच कने सोयम आयुक्त पहुचे थे जहां कई गरवडिया देखकर प्रमंडली आयुक्त ने नारास की जताई तो कुछ संचिका हैं जब मैंने देखी तो ऐसा पाया गया कि कुछ क्रय की संचिका में जो बित्तिय नियम है उसका अनुपालन नहीं किया गया है तो उसी में एक बाइक एंबुलेंस के क्रय की संचिका को मैं देख रहा था तो उसका एग्रिमेंट में नाम अमन बर्मा था तो मैंने अचानक पुछा कि ये अमन बर्मा कौन है तो हम बहुत सारे स्टाफ थे बहुत कुछ और लोग थे तो ये बोले उनीक आदमी तो उनीक आदमी से में मेरा मन ससंकित हो गया कि इसका मतलब है कि टेंडर को फाइनल करने में ये किसी अपने सगे संबंधी को तो नहीं ले रहे हैं तो मैंने उसकी कुछ संचिता की फोटो कॉंपी ले के अपने आईटी मैनेजर और सब को दिया कि इसका आप पता कर लिए कि ये कौन लोग उसी में पता लगा कि कोई पुत्र हैं कोई पत्नी हैं कोई और सगे संबंधी हैं तो इसकी सम्मय जाँच के लिए हमने एक आदेश पारित किया कि तरिस सदस्य समीती बना कर इसकी लगातार जाँच कर लिजा और पूरे बित्तिय संबेभार और बित्तिय निरनाई की परकि ये सही पता लगे कि सरकारी रासी का दुरूपयोग और दुरूबिन्योग तो नहीं हो रहा है अगर दुरूपयोग और दुरूबिन्योग हो रहा है तो इसमें जो भी वेक्ति हैं जो इसके लिए responsible हैं उनके पुर्द कठोर कारवाई की जाएगी अगर आपराधिक भागरपूर नगर नीगम की ओर से प्लास्टिक रिसाइकलिंग बैंक का उद्खाटन 24 दिसंबर 2021 को हुआ था लेकिन इसके संचालन में सरकार के द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार बार्श्रम उलंखन की बात लगतार सामने आती रही है मताया जाता है कि छोटे बच्चों से बोतल और प्लास्टिक चुनवा कर यहाँ पर मंगाया जाता है और फिर उसे मशीन में डाल कर रिसाइकल किया जाता है वहीं सको लेकर प्लास्टिक रिसाइकल बैंक का संचालन कर रहे लोगों का कहना है कि उन्होंने छोटे बच्चो उसे कोई कारें नहीं करवाया जबकि तस्वीरों में असपस्ट देखा जा सकता है कि छोटा बच्चा किस तरह से बोतल चून कर उसे रिसाइक्ल बैंक के पास रख रहा है बच्ची से काम ने करवारे से क्या करवारे से बच्ची का उमर कितना होगाई तरह का बास करें यह नहीं है तो आप लेने कादेश लेते हैं लेते बच्चे से बच्चा तो नहीं लेकर आए आदमी आया उसके साथ आया वो अभी गया भाई अगर वो किसी गार्जयन के साथ आ रहा है तो वो जो है कुछ जो है गार्जयन को सपोर्ट करने के लिए आता है हम लोगों को हम तो अएसे ही इस चीज के लिए हम फुद जो है लेवर इसके जो है खुद यहां दी है अब तो चला एक छोटी से ब्रेक का फोरण ओटेंगे द देखते रहे हैं सिल्क टीवी क्याओ आता है ब्रिक के बाद पूर से एक बड़ाप्र स्वागत हैं बढ़ते वगली खवर कियो भागलपूर की दिलका मालजे स्थित एक बिभा भवन में बिहार राजे प्रारमिक सिक्षक संग की बैठक आयूचित होई इसकी अध्यक्षता पवन कुमार पवन ने की इस दोरान संग के प्रदेश अध्यक्ष भाई प्रदीप कुमार पपू ने बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि बिहार सरकार की दोरी नीती की कारण सुबे के सिक्षक आर्थिक मानसिक और शाररिक प्रतार्णा का शिकार लगतार हो रही है निससे गुनवत्ता पूर्न सिक्षा प्रभावित हो रही है उन्होंने कहा कि सिक्षकों की समस्या का निदान किये वगैर बहतर सिक्षा की कलपना संभाफ नहीं है साथी कहा कि सिक्षक जीला से लेकर राजी अस्तर पर विभिने समस्या से जूसते रहे हैं और इसके निदान के लिए उन सबों को संगर्स के रास्ते पर एक जुट होकर आके बढ़ना होगा। पूजा समीति के आयोजक राजु महराना ने बताए कि वर्स 2001 से ही हमारे यहां मात दुर्गा की पूजा होती आ रही है। पूरे दस तिनों तक यहां भक्ती गीतो एवं मंत्रोचारन से इलाका गुंजमान रहता है। कस्टहर्नी मातारानी के विशेस्ता को बताते हुए महराना परिवार के सदसे। प्रतीक महराना ने बताए कि जब से इस इलाके में कस्टहर्नी मातारानी के पूजा के शिर्वात हुई है। तब से लेकर आज तक मातारानी की किर्पा से कोई कस्ट दुख समाच में नहीं है। मौकिपर नरेश महराना, शंकर महराना, संचे महराना, राकी राज पायल समेट कई लोग उपस्थित थे। पहली पूजा से ही यहां माता का रान पुतिष्ठा होता है। हमारे निवास अस्थान पर ही मंदिर बना हुआ है। इसी में अस्थापना किया जाता है। बेगु सराय भगबानपूर्थाना, शेत अंतरगत, महदौली गाची में ठंका के चपेट में आने से एक किशोर की मौत हो गई। जबकि इस दोरान कई बच्चे और युवक कंभी रूफ से घायल हो गए। इस खटना में बच्चे की हुई मौत के बाद जहां घर में कहुराम मच गया। जबकि आसपास में भी अफरात तफ्री का महोल बन गया। बताया जो आ रहा है कि फुलकारी निवासी वंश राज पास्वान का 16 वर्शे पुत्रे संजीव कुमार अपने नाना राजेंद्र पास्वान के यहां भगवानपूर में रहता था जिसकी मौत मेहदौली गाची में हुए ठनका की चपेट में आजाने से हो गई। इसके अलावा गौं के राजेस पास्वान का दश वर्शे पूत्र विराज कुमार, मुक्ती पास्वान का पूत्र राज कुमार, पास्वान अनील पास्वान की 12 वर्शे पूत्री खुशी कुमारी, ललन पास्वान का 12 वर्षिय पूत्र बिट्टु कुमार और रविंद्र सहा का 18 वर्षिय पूत्र दीरज कुमार भी वजरपात की चपेट में आकर बूरी तहस से जुलस गया जिसे ग्रामिनों की मदद से इलाज के लिए भगवानपूर फात्मिक स्वास्थी केंद्र पहुचा आया गया और आंत में चलते चलते फिर से एक नजराज की हेट लाइन्स पर कलश स्थापना के साथ शार्दिय नवरात्र हुआ शिरू मात दुर्गा की भक्ती में डूबे शर्था लू जमीन कारोवारी अमरेंड सिंग हत्यकान मामले में दो आरूपी गिरफतार से टी एस पी ने कहा जल्द गिरफतार होंगे सभी अपराधी नवरात्रे को लेकर गंगास नान करने गए तीन युवक्त नदी में डूबे दो कश्रब परामत तीसरे की तालाज शारी प्लास्टिक रिसाइकलिंग बैंक में बाल शरम उलंगन का मामला आया सामने फिलाल इस बुलेटी में इतना ही नमस्कार झाल